हेलो फ्रेंड्स, funky gardening में आपका स्वागत है। आज मेरे पास guldaudi है, तो आज हम guldaudi के बारे में बात करेंगे। guldaudi वैसे तो एक बहुत ही खूबसूरत फूलों वाला पौधा है और जब इस पर फूल खिलते हैं तो बहुत ही खूबसूरत लगता है और इसकी फूलों के साथ में खूबसूरती देखते ही बनती है। अपने फूलों के कारण ही ये सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है और घरों में इसको खूब लगाया जाता है। लेकिन दिक्कत तब आती है जब इस पर कीड़ा लगता है और वो कीड़ा इसका पीछा ही नहीं छोड़ता। और बुरा तो तब और ज़्यादा लगता है जब बार-बार पेस्टिसाइड का छिड़काव करने के बाद भी वो कीड़ा हटता ही नहीं है। और जब इस पर ये कीड़ा लगता है तो ये कीड़ा इसमें बनने वाली सभी कलियों को ख़त्म करके रख देता है, उनको बिल्कुल सुखा देता है, यहाँ तक कि पौधा ही सूख जाता है पूरा का पूरा। और इतना मन से लिए हुए प्लांट को जब ये ख़राब कर देता है तब बहुत ज़्यादा बुरा लगता है और दुख होता है। मेरे भी guldaudi के तीनों पौधों पर कीड़ा लग चुका था और जिनमें से कई पौधे तो उसने ख़राब भी कर दिए और उसके बाद ये पौधा बचा था जिस पर बहुत बुरी तरह से उस कीड़े ने अटैक किया। और कीड़ा लगने के बाद मैंने इस पर कई तरह के पेस्टिसाइड का भी छिड़काव किया और बार-बार बदल कर किया, लेकिन तब भी उस कीड़े ने इसका पीछा नहीं छोड़ा और इसकी सारी कलियों को ख़राब करना शुरू कर दिया। और जिसकी वजह से मुझे फिर से डर लगने लगा कि कहीं ये पौधा भी मेरा बिल्कुल पूरी तरह से ख़राब ना हो जाए। फिर मैंने इस पर अंत में परेशान होकर मैंने इस पर राख का छिड़काव किया और जब मैंने इस पर राख का छिड़काव कर दिया और उसके बाद मैंने इसको ऐसे ही छोड़ दिया तो उसके बाद धीरे-धीरे वो कीड़ा बिल्कुल ख़त्म होना शुरू हो गया। और अब तो बहुत ही कम बचा है, किसी-किसी जगह पर वो कीड़ा नज़र आएगा। जैसे कि अभी तो काफ़ी हद तक वो ख़त्म हो चुका है, एक आध ही कीड़ा आपको वो बिल्कुल कहीं-कहीं नज़र आएगा, जैसे कि ये है, बिल्कुल अब तो बहुत कम हो चुका है और एक आध ही कली पर वो लगा हुआ है, जैसे कि यहाँ पर है, एक इसमें है और एक यहाँ पर अभी भी थोड़ा सा बाकी है। तो मैं दोबारा से इसमें फिर से राख का छिड़काव करने वाली हूँ, जिससे कि ये पूरी तरह से इसका पीछा छोड़ देगा। और मुझे बहुत अच्छा लगा जब राख का ये रिजल्ट मिला। मैंने इस पर सिंपल जो लकड़ी की राख थी, जो हम सर्दियों में हाथ सेकने के लिए लकड़ियाँ जलाते हैं, उसको इकट्ठा करके मैंने रख लिया था, तो मैंने वही बस इस पर छिड़काव कर दिया। जब मैंने कई बार बदल बदल कर कई तरह के पेस्टिसाइड का छिड़काव करने के बाद भी मुझे इसमें कोई रिजल्ट ही नज़र नहीं आया, तब मैंने जाकर इसमें लास्ट में ये राख का छिड़काव करके देखा कि शायद इससे कुछ फ़र्क पड़ेगा, और वो बिल्कुल काफ़ी हद तक वो समस्या अब दूर होने लगी है। और अब मैं फिर से इस पर राख का छिड़काव करने वाली हूँ, जिससे कि ये मेरा पौधा दोबारा से हेल्दी बन जाए और विंटर आने तक इसमें फिर से ढेर सारी कलियां बनकर तैयार हो जाएं। मैंने ये इस राख का छिड़काव किया था, ये सिंपल सी राख है और इसमें मैंने कुछ भी नहीं मिलाया था, बस इसको उन्हीं जगह पर मैंने छिड़क दिया था पूरे प्लांट पर, जहाँ जहाँ वो कीड़ा पूरी तरह से लगा हुआ था। और अब आप देख सकते हैं इसमें से वो समस्या बिल्कुल दूर हो चुकी है। और अब मैं इसको दोबारा से छिड़क कर रखने वाली हूँ। जब आप इस पर राख का छिड़काव करें तो उसके बाद इस पर पानी बिल्कुल भी ना छिड़कें, पानी से इसको बिल्कुल बचा के रखें और राख ऐसे ही पड़ी छोड़ दें, तब जाकर वो कीड़ा धीरे धीरे हटना शुरू हो जाएगा। मैंने भी इस पर राख का छिड़काव करके बस एक जगह पर रखकर इसको छोड़ दिया था। उसको बस मैंने बारिश से बचा के रखा था, जो कि बीच बीच में बारिश आती रहती है, जिससे कि वो राख धुल ना जाए। और उसके बाद मेरा प्लांट काफ़ी हद तक उस कीड़े से बच चुका है। अब मैं दोबारा से इस पर छिड़काव करने वाली हूँ, क्योंकि वो राख काफ़ी हद तक उड़ चुकी है, हट चुकी है। तो उसके बाद फिर से मैं डालकर छोड़ दूँगी और उसके बाद ये जो एक आध कली पर कीड़ा नज़र आ रहा है वो भी ताकि बिल्कुल हट जाए। अब इस तरह मैं अपने बाकी के guldaudi के पौधों को भी बचा पाऊँगी। आप राख का छिड़काव किसी भी समय कर सकते हैं, चाहे दिन में या शाम को, ये दोनों तरह से ही इफ़ेक्टिव है। अब मैं इस राख का छिड़काव करके बाकी के पौधों को भी बचा सकती हूँ अगर उनमें यही कीड़ा लगता है तो। और ये कीड़ा इतना ज़िद्दी था कि ये पीछा ही नहीं छोड़ रहा था। कई तरह के पेस्टिसाइड छिड़कने के बाद भी इसमें मुझे कोई रिजल्ट नहीं मिला था। और अब ये पूरी तरह से राख के छिड़काव के बाद बिल्कुल एकदम दूर हो चुकी है ये समस्या। अब बस ये नाम मात्र का ही बचा है और वो भी अब धीरे धीरे बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। guldaudi के पौधे में ये कीड़े की समस्या बहुत ही बड़ी होती है, जो कि बहुत ज़्यादा परेशान करती है और पूरे के पूरे पौधों को ही ख़राब करके रख देता है, जिससे बिल्कुल उनकी ग्रोथ रुक जाती है और वो बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। मुझे ये बहुत अच्छा लगा इसका रिज़ल्ट जब मैंने अपने पौधे पर इस्तेमाल किया इसको, तो मुझे लगा कि शायद ये आपके साथ भी शेयर करना चाहिए, जिससे कि अगर आपके पौधों पर भी ये कीड़ा लगा हो तो आप भी उससे अपने पौधे को बचा सकें और सीज़न आने पर इसके खूबसूरत फूलों का लुत्फ़ उठा सकें। आप भी अपने guldaudi के पौधों को इस साधारण सी राख का छिड़काव करके इस ज़िद्दी कीड़े के अटैक से बचा सकते हैं, और वो भी बहुत ही आसानी से, और guldaudi की खूबसूरती का आनंद भी उठा सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Till then bye bye.